दोस्तों, आप सभी का इस कहानी के पाँचवें भाग में स्वागत है। अगर आप लोगों ने इस कहानी के चौथे भाग को अभी तक नहीं सुना है तो उसका लिंक कमेंट बॉक्स में आप सभी को मिल जाएगा। और जो लोग इस कहानी को शुरू से पढ़ना चाहते हैं तो उसका, उसकी प्लेलिस्ट का लिंक भी आप लोगों को कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए कहानी स्टार्ट करती हूँ। पसंद आ रही हो कहानी तो प्लीज़ कहानी को जल्दी से लाइक कर दिए फ्रेंड्स। और चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना ताकि नोटिफिकेशन आप लोगों को तुरंत मिल जाया करे जब कहानी मैं अपलोड करूँ तो। कुणाल का मन किया कि वो उसे खींच कर अपने पास वापस ले आए। जैस्मिन के उठने से उसे अपने पास खालीपन का एहसास हुआ। एक चीज़ की कमी शिद्दत से महसूस की और वो जैस्मिन थी। कब उसके लिए इतनी नायाब बन गई कि अब उसके बिना पल भर भी रहना दूभर था। कुणाल खुद कभी इस तरह नहीं सोया जैसे आज सोया। जितनी बेफिक्री से वो आज सोया था। जैस्मिन को भला क्या कहता, वो तो खुद ही थकी हुई थी। एक अच्छा वक्त उसके साथ बिताने के बाद भी वो खुद से बेखुद हो रहा था। गुस्सा, झुझलाहट या सच्चाई से मुंह मोड़ने की जद्दोजहद। कुणाल ने कुछ शिकायती नज़रों से जैस्मिन को देखा। जैस्मिन को कुछ सूझ नहीं रहा था। लेट उठी, इसका मलाल था। कुणाल कुछ कह न दे इस बात का खौफ, जल्दी तैयार होने की हड़बड़ाहट, नीचे जाने पर उसे कोई रोक टोक ना दे इस बात का ख्याल। पेशो पेश भी वो उकताई सी बैठी थी। शायद कुणाल के बोलने का इंतज़ार था। जो भी कहेगा सुन लेगी। बात और काम टालना ना उसे पसंद था ना कुणाल को। फिर उसका गंभीर रवैया जो उसने इख्तियार कर रखा था। जैस्मिन का दिल हौल खौफ हो रहा था। कुणाल को वो सफ़ेद सल कुणाल को सफ़ेद सलवार कमीज़ पहने बैठी किसी परी जैसी लग रही थी, वो जो आसमान से उतर आती है। ऐसा उसने बचपन में दादी की कहानियों में सुना था। मासूम और प्यारी, दिखने में नाजुक, लेकिन किसी वरदान से कम नहीं। वो भी तो उसकी ज़िंदगी में आई खूबसूरत और कोमल परी थी जो उसे प्यार की भाषा पढ़ा रही थी। और वो है कि अब तक उनसे बचता रहा है, लेकिन ज़्यादा दिन तक वो जैस्मिन के शहर से बच नहीं पाएगा। इस बात का एहसास कुणाल को बखूबी हो चुका था। एहसास कबूल उसे गंवारा नहीं था और सच्चाई से मुंह मोड़ना तो कभी आया ही नहीं। वो कुणाल जो बड़ी से बड़ी परिस्थितियों का सामना करने से घबराता नहीं, कट मरने को तैयार रहता है। ये छोटी सी बात उसके जीवन की सदा बन रही थी। उसे तो लग रहा था यकीनन शादी के बाद कुछ नहीं बदलेगा, वो जैसा है वैसा बना रहेगा। जल्दी ही उसकी पत्नी उसके इस रूप को एक्सेप्ट कर लेगी। पर यहाँ तो बाजी उल्टी पड़ रही थी। वो लड़की कुणाल पर हावी हो रही थी और कुणाल जज्बातों से बचकर भागता भागता जज्बातों के पीछे भाग पड़ता।
रात भी यही हुआ, अब भी यही हो रहा था। उसके सामने बैठी ये लड़की उसे चुनौती दे रही थी, तुम्हें नीचे नहीं जाना। जी मैं बस जा ही रही थी, जैस्मिन ने कहा और जल्दी से बिस्तर से निकल गई। शुक्र की शुक्र की सांस ली। भगवान की रहमत है कि इस इंसान ने उसे सुबह सुबह कुछ नहीं कहा। सच में ईश्वर रहम दिल है। जैस्मिन ने मन ही मन प्रार्थना की और ईश्वर जिनसे हम कुछ ना कुछ मांगते रहते हैं उन्हें ही दुआ दे डाली। कुणाल का भय उसके भीतर कुछ इस तरह समाया था। नई नई शादी में वो झुझलाहट का रिश्ता नहीं चाहती थी। अभी तो उसे कुणाल नाम की ही पहेली सुलझानी थी। बस वो हमेशा ऐसे ही रहे, इतना सीधा जैसे अब था। भगवान से प्रार्थना की। कुणाल पलटकर फिर से सो गया और जैस्मिन फटाफट तैयार होकर नीचे चली आई। उसने जाकर चाय भी बनाई और फिर इनके लिए लेकर भी आनी है, वरना शायद सोते ही रहेंगे। अभी वो कुणाल के लिए चाय लेकर ही आई थी जब उसे कुणाल छत पर टहलते हुए दिखा। शायद फ़ोन पर किसी से बात कर रहा था, कहीं जाने की बात हो रही थी। रेहान होगा, अक्सर ही वो रेहान के साथ ही बाहर जाया करता था। उसकी चाय मुंडेर पर रखकर मुड़ी ही थी जब कुणाल ने आवाज़ लगाई, सुनो, मेरे लिए कपड़े निकाल दो जी। जी। जैस्मिन पलट गई। कौन से? जैसे ही याद आया उसने पूछने के लिए वापस पलटी मारी। थोड़ी कंफ्यूज थी। कोई भी, एक काम करो, तुम रहने दो, मैं निकाल लूँगा, तुम पहले चाय पी लो। कुणाल ने उसके हाथ में थमा अपना कप देखा तो उससे इशारा किया। जैस्मिन को खुशी हुई, वो उसका ख्याल रखता है। फिर ब्रेकफास्ट तैयार कर देना। कुणाल ने चाय का घूंट भरते हुए कहा। जी ठीक है। जैस्मिन ने भी उसके कहने से कप थाम लिया। कुणाल चाय खत्म कर नहाने चला गया था, जबकि जैस्मिन नीचे आकर नाश्ते की तैयारी करने लगी। रोज़ का यही मामूल था, सबके लिए नाश्ता साथ बनता, ज़्यादा नहीं पर वो थोड़ी बहुत मदद करवा दिया करती। वैसे भी काम करने वाली वो इतनी सारी औरतें थीं जिन्हें बस खाने पीने का काम करना होता था और उसके हिस्से कुणाल के सारे काम आए थे। बेटा तुम ऐसा करो, कुणाल के कपड़े प्रेस कर दो, उसे कहीं जाना होगा तो फिर ढूंढेगा। वो कुणाल की आदतों से अच्छी तरह वाकिफ़ थी। चाची ने उसे वहाँ से भेज दिया, जबकि वो खुद रसोई में लगी हुई थी। जैस्मिन भी चुपचाप अपने काम में जुट गई। कपड़े तह कर वो ऊपर आई तब कुणाल अलमारी खोले खड़ा था। उसे जो कपड़े चाहिए थे वो मिल नहीं रहे थे। कुछ ढूंढ रहे हैं आप? जैस्मिन ने उसे उलझन में देखा तो पूछा। हाँ यार, कपड़े नहीं मिल रहे मेरे। तो कुणाल थोड़ा झुझलाया हुआ था, वैसे ही झुझलाहट में कहा और फिर मुड़कर जैस्मिन की ओर देखा ताकि उसे कह सके कि वो निकाल दे। ओह, तुम्हारे हाथ में तो है, कुणाल ने कहा और जल्दी से उसके हाथों से ले लिया, जबकि अभी वो टॉवेल में ही खड़ा था। जैस्मिन वापस जाने लगी तो कुणाल ने नाश्ते का पूछ लिया। जी लगभग बन ही गया है, आप आएंगे तब तक तैयार हो जाएगा। ठीक है, तुम नाश्ता लगाओ, फिर मुझे निकलना है, कुणाल ने अपनी शर्ट की बाँह की बटन बंद करते हुए कहा।
जी ठीक है। इस छोटी बातों के अलावा कुणाल और जैस्मिन के बीच और कोई बात नहीं होती थी। जैस्मिन को घुटन हो रही थी। रात जो प्यार का दरिया उसने देखा था, क्या महज छलावा था। ये इंसान तो बिल्कुल उल्टी बात कर रहा है, उसे लगता था हर दिन के साथ ही आज सब ठीक होगा, जबकि वो उसका शीश महल तोड़ देता। ये ख्वाब महज ख्वाब थे जिनकी धरातल पर कोई हकीकत नहीं थी। जैस्मिन खुली और बंद दोनों आँखों से ऐसे ख्वाब देखती जो कभी पूरे नहीं होने थे। वो दिल में उठी एक टीस के साथ ही अपने आँखों में आई नमी और दिल में उड़ते जज्बातों को जब्त कर नीचे की ओर चली गई। कुणाल का ये लिया दिया सब व्यवहार जैस्मिन को हर रोज़ मार रहा था। क्या उसकी ज़िंदगी में उसकी जगह बस यहीं तक है? उसके अलावा वो क्या कर रहा है, कहाँ जा रहा है, कब आ रहा है, वो कैसी है, कैसा महसूस करती है, यहाँ आकर कैसा लगा, क्या नई जगह मन लग गया, क्या उसे अपनों की याद नहीं आती, क्या मायके जाने का मन नहीं करता, क्या वो नए माहौल में एडजस्ट हो पाई है, क्या उसके पीहर वालों से बात हुई, क्या सहेलियों से मिलने का मन करता है, उसके फ्रेंड्स कौन कौन हैं, क्या ससुराल में सब उसके साथ रवैया ठीक है, क्या वो अकबर तो नहीं फील कर रही। कितने सारे सवाल थे, कब, क्यों, कैसे। जैस्मिन चाहती थी इन सवालों के उत्तर कुणाल को दे। कुणाल ने अपने प्रश्नों के उत्तर लिए, पर वो तो हर दिन का हिसाब किताब अपने पति को देने को तैयार थी, उससे लेना भी चाहती थी। सुख दुख, खुशियाँ, गम, अच्छा बुरा, हर एक एहसास, एक एक पल की बात, पर कैसे? बिना बातचीत के तो ये संभव नहीं थी। क्यों ऐसे हैं वो? ये तो कठोर दीवार थी शायद, जिसको ढहने में ज़िंदगी निकल जाए। दादी ने भी झुके ढके छुपे शब्दों में उससे एक वादा लिया था, हर मुश्किल परिस्थिति में कुणाल के साथ रहने का। शायद उसकी उम्र भले ही कम हो जाए, उसकी ज़िंदगी ही शायद छोटी हो जाएगी, एक लंबी उम्र और जीवन भर की तो उसे आस नहीं थी। कब तक कब तक वो झूठी उम्मीद पर खुद को खड़ा रखेगी? ये तो मिट्टी की दीवार है जो भर भरा कर कभी भी गिर सकती है, और कुणाल वो लोहे का स्तंभ जिस पर ठंडे गरम का एहसास भी ठंडे गरम का एहसास तो होता है, पर भावनाओं की झलकियाँ कभी नहीं देखी जा सकती। जैस्मिन, तुम्हारे पैर सोने हैं क्या आज? दादी को जैस्मिन के चलने से पायल की रुंझन सुनाई नहीं दी थी। जैस्मिन को भी ख्याल आया कैसे वो आसानी से चल पा रही है। वैसे भी सुबह से कुणाल ने बहुत भाग दौड़ करवाई। उसने नीचे अपने पैरों की ओर देखा। हाँ दादी, वो मैं फिर से पहनना भूल गई, अभी पहन कर आती हूँ। जैस्मिन को अपनी गलती का एहसास था और मलाल भी। इतने दिनों में ही उसने दूसरी बार भूल की है। ये तो भला हो कि इस घर की औरतें खड़ूस नहीं हैं, वरना उस पर कयामत आ जाती। औरतें सास श्रृंगार के मामले में कोई कोताही नहीं बरतती, खासकर बात जब अपने बेटे और पोतों से जुड़ी हो।
ये सब सुहाग की निशानियाँ हैं, जिन्हें आज के ज़माने में भले कोई माने या ना माने, पर कहीं ना कहीं अब भी इनका महत्व ज़रा कम नहीं हुआ है। दूसरी बात जो थी वो ये है कि उसकी गलतियों के बारे में अगर कुणाल को पता चल गया तो उस पर कहर ही टूट पड़ेगा। क्या तुम्हें पाजेब पसंद नहीं? दादी ने बस यूँ ही पूछा। नहीं दादी, ऐसी बात नहीं है। तो वो बस इन्हें शोर पसंद नहीं। दादी बस मुस्कुरा दी। जल्दी ही मुझे खुशखबरी दोगी, पर पोता या पर पोती मेरी गोद में खेलेगा। ये भला बात अभी यहाँ कहाँ से आ गई? दादी को क्या हो गया? जैस्मिन बस ये सोच कर मुड़ी ताकि ऊपर जाकर पायल पहन सके। अच्छा मेरे पास बैठो। दादी ने उसे वापस बुलाया। जी दादी। जैस्मिन ने उनके पास बैठते हुए अपनी रजामंदी दी। सच सच बताओ, किसी किसी को पायल बेड़ियाँ लगती हैं। तुम भी पढ़ी लिखी शहर की लड़की हो, क्या तुम्हें भी ऐसा लगता है? नहीं दादी, मुझे तो इनकी खनक बहुत पसंद है, पर इन्हें नहीं पसंद। कहते हैं शोर में नींद नहीं आती। दादी जैस्मिन की नासमझी पर हंसती, मेरे पास रमझोल है, सोच रही हूँ तुम्हें ही दूंगी। अभी तो मैंने अपनी तीन बहुओं को भी नहीं दी, कहीं आपस में लड़ ना पड़ी। पर तुम तो एक ही पोता बहू हो, तुम्हें देने में कोई मलाल नहीं, मेरा सारा सोना भी तुम्हारा है। दादी ने जैस्मिन पर प्यार और भरोसा दोनों जताते हुए कहा। जैस्मिन रमझोल के नाम से ही खुश हो गई। उसे तो बड़ी बड़ी मोटी पाजेब छनकती हुई बहुत पसंद है। उनका बचना अच्छा लगता है, जबकि रमझोल तो और बड़ी होगी। उसने बस सुना था पुराने ज़माने में ये कितने चाव से औरतें पहनती थी। ढेर सारे घुंघरूओं से बनी हुई चांदी की। हाँ, डिज़ाइन थोड़ा पाजेब से भारी होता है, पर क्या हुआ, एंटीक चीज़ भी एंटीक होती है। जैस्मिन के मन में गुड़गुड़ाहट हुई जब दादी उसे रमझोल देंगी और वो अपने पैरों में डालेगी, बिल्कुल रानी हार की तरह, जो उसने कितने शिद्दत से चाहा था और आखिर उसे मिल गया, वो भी पुरखों की निशानी। हम अपनी विरासत को संभाल कर नहीं रखेंगे तो भला कौन रखेगा? उन्हें सहेजना हमारा कर्तव्य है। फिर वो घर हो, महल हो, हवेली हो या पुराने जेवरात, पुरखों का प्यार और आशीर्वाद, उनकी लगन छुपी रहती है इन सब में। जैस्मिन का ध्यान कुणाल की बेरुखी से हट गया। यही वो चीज़ थी जो उसे सुकून देती थी। दादी ने भी शायद उसकी आंखों में खालीपन देख लिया था, तभी उसे किसी दूसरी तरफ उलझा दिया और जैस्मिन वाकई उलझ गई। अब उसके दिल में कोई खलिश नहीं थी, कम से कम तब तक के लिए नहीं जब तक कुणाल उसके सामने नहीं है। औरतों की दुनिया बहुत छोटी होती है। अक्सर अपने जीवन का खालीपन को भरने के लिए वो नए कपड़ों और ढेर सारे गहनों में खुशियाँ तलाशा करती हैं, ताकि उनके जीवन में कुछ तो नयापन हो, कुछ तो बेशुमार हो।
दादी, ये तो कोई बात नहीं हुई, ये तो मैंने मांग रखी है ना आपसे। हाँ, लेकिन मैंने दे कहाँ रखी है तुम्हें? मना कर दिया था, इस घर के जेवर इस घर की बहू के हैं, तुम्हें तुम्हारी दादी सास देंगी, मेरी बला से। दादी, अब आप पलटी मार रही हैं, बेवजह मुझे बातों में मत लो। मैंने कभी नहीं कहा था कि रमझोल तुम्हारा है, पर भाभी को भी तो आपने रानी हार दिया है और बाकी जेवर भी। एक चीज़ तो कम से कम मुझे मिलनी चाहिए, ये बात अपनी दादी सास से कहना। अब आप बात को घुमाइए मत भाई, मेरे लिए तो ऐसा घर ढूंढना जिसमें दादी हो ही नहीं। स्वर्ग सिधा चुकी हूँ, दादी सास वाला झंझट ही ख़त्म। कल्पना अपनी दादी से रमझोल की बात पर उलझ रही थी जब उसने दादी को कहते सुना कि वो भी जैस्मिन को मिलने वाली है। अभी दादी पोती की बहस जारी ही थी जब काजल ने अपना मुंह खोला। वो अपना ही राग अलाप रही थी। जब भी जबान खोलती थी कुछ उल्टा सीधा ही बोलती थी। जैस्मिन को हंसी आई। दादी सास के सामने हंस भी नहीं सकती थी, इसीलिए मुंह दबाकर बस मुस्कुरा कर रह गई, जबकि कल्पना ठहाका लगाकर हंस पड़ी। जैस्मिन ने मुंह घुमा लिया, कहीं दादी देख न ली। दादी ने पहले वैसे उसकी भी कुछ ऐसे ही ख्याल थे। ये तो किस्मत से उसकी दादी साथ दादी सास अच्छी निकली, वरना उसने तो कुछ बुरा ही सुन रखा था। ऊपर से गांव की औरतें, उसे लगता था उनके साथ तो वो अपना तालमेल बिठा ही नहीं पाएगी, जबकि पूरे घर में वो अच्छी तरह रम गई और यहाँ के लोगों के दिलों में भी अपनी जगह बना ली, बस एक कुणाल को छोड़कर। उफ, वक्त बेवक्त बस वही याद आ जाता था। जैस्मिन ने अपना ख्याल झटका और रुख वापस दादी और काजल की ओर किया। थोड़ी देर पहले दादी जहां कल्पना से उलझ रही थी, अब दादी के सामने काजल थी और दोनों बहनें किच-किच पर उतारू। एक को रमझोल चाहिए थी जबकि दूसरी को दादी सास ही नहीं चाहिए थी। ऐसा क्या कर दिया बुढ़िया ने जो तुम्हें जो तुम उन्हें मारने पे तुली हो। दादी को अपनी हम उम्र औरतों के बारे में ऐसा सुनना अच्छा नहीं लगा। इतना बुरा क्यों आंकते हैं लोग उन्हें? एक सदी का अनुभव होता है उनके पास, एक दौर को देखा होता है अपनी बूढ़ी आंखों से, एक ज़माना जी कर वो यहाँ तक आते हैं, तब भी अपनी नकारात्मक छवि को अपने अनुभवों और सोच समझ से दूर नहीं कर पाए। ये आजकल के बच्चे कहाँ जा रहे हैं, उनका भविष्य कहाँ है, जो बड़ों को यूं दरकिनार कर देते हैं मानो वो कोई तुच्छ वस्तु हों। भले ही आज की चीज़ों में वो उनके जितने अच्छे ना हों, टेक्नोलॉजी उन्हें ना आती हो, पर वो पर ये वही लोग हैं जो आज के ज़माने में एडजस्ट कर रहे हैं। अगर इसकी रिसर्च प्रक्रिया हो और बच्चों को बोल दें कि तुम्हें पुराने वाले माहौल में ढलना है तो वो शायद मर जाएं। फिर भी उनके इस सहज स्वीकार्य गुण को पता नहीं लोग क्यों स्वीकार नहीं कर पाते। दादी को कोफ्त हुई और उन्होंने अपनी नादान और नासमझ पोती को डांटा, जबकि उसे डांट में भी प्यार और दुलार छुपा था। और क्या कहें दादी, आप तो खुद ही खड़ूस बनी हुई हैं, जबकि मेरी दादी हैं। फिर दादी सास तो कितनी ही खड़ूस होंगी, क्या ही कहने उनकी। इससे अच्छा है, इससे अच्छा है हो ही ना। दादी ने अपनी छड़ी दिखाई। किसी दिन इससे पिटाई होगी तुम्हारी, तब तब जानोगी दादी और क्या क्या कर सकती हैं। अभी तुम सिर्फ दादी को बातों का भूत समझती हो। नहीं दादी, हम तो आपको लातों का भूत भी समझते हैं। तुम बाज आ जाओ अपनी हरकतों से, वरना मैं चप्पल दे मारूंगी, दादी ने कहा। काजल जरा उनसे दूर बैठी थी, इसीलिए अपनी खिलखिलाहटों पे जरा लगाम नहीं लगाई। इतनी दूर बैठे दादी उनका क्या ही कर लेंगी। अब वो उसे मारने पीटने उठकर तो आने से रही। वैसे भी दादी को तंग करने में ज़्यादा ही मज़ा आ रहा था। जैस्मिन उसके लिए तो सब कुछ नया नया अलग अलग था। कभी दो चार लोगों के परिवार में रही, अब इस बड़े से कुनबे में रहती थी और यही इस घर की खूबसूरती थी कि यहाँ हंसी की गूंज कम नहीं होती। कोई परेशान भी होता तब भी एक दूसरे का मूड बेहतर करने के लिए नुस्खे ढूंढ लाया करते थे। अपना काम छोड़ पहले उसका मूड दुरुस्त करना ज़्यादा ज़रूरी था। कल्पना से बात अब काजल की ओर मुड़ गई थी और काजल और दादी की खट्टी मिट्टी नोक झोंक जारी थी, जबकि जैस्मिन और कल्पना इन चटपटी खबरों का मज़ा ले रही थी। अंदर से आते शोर शराबे और खिलखिलाहटों की आवाज़ ने कुणाल के होठों पर भी मुस्कुराहट ला दी। ये उसकी छोटी बहन थी जो बेहद नटखट और नादान थी। छोटी छोटी बातों पर अक्सर दादी से उलझ जाया करती, बल्कि सबसे ही। क्या हुआ आज दादी और काजल के बीच फिर बहसबाजी हुई क्या? बाहर से अंदर की ओर आते हुए कुणाल ने अपनी ताई से पूछा, जो बाहर चूल्हे में ही काम कर रही थी। हाँ, अंदर जाकर देखो, तुम्हारी बहू के गहनों पे डाका डाला जा रहा है। दादी बेचारी अकेले कब तक मोर्चा संभालेंगी? ताई जी ने हंसकर कहा। बात अब जेवरातों की नहीं थी, बात तो अब हक पर आ गई थी। फिर तो तूफान आने वाला होगा। आने वाला होगा नहीं, अंदर आया हुआ है, अंदर आया हुआ बैठा है, जाओगे तब पता चलेगा। और अपनी उस नकचढ़ी बहन के नखरे भी उठाओ। दादी ने अगर गहनों की हाँ नहीं भरी तो वो खर्चा भी तुम्हारे हिस्से ही आएगा। बनवा कर दो उसकी मनपसंद जेवरात। कोई नहीं ताई, ये कौन सी बड़ी बात है, बनवा देंगे, पर एंटीक चीज़ कहाँ से लाएंगी?
वो तो अब दादी ही दे सकती हैं। हाँ, और वो हाँ नहीं बहती, बस हर बार का यही है। कोई बात नहीं, जाने दीजिए, बच्ची है, अभी समझ जाएगी। कब तक रहेगा ये बचपना? उसकी उम्र की तुम्हारी बहू है, अब उसे भी क्या बच्ची कहोगे? सर चढ़ा रहे हो तुम उसे, फिर कहोगी कि नखरे करती है। तुम्हारा क्या है, तुम तो उसे विदा कर दोगी। अगले का भी तो सोचो, कैसे झेलेगा वो ये बचकानी हरकतें। और एक जैस्मिन को देखो, कितनी समझदार है। कुणाल को अचानक से सुबह जैस्मिन के साथ किया हुआ बिहेवियर याद आया। सच में वो उसे सुबह पूरी तरह नज़रअंदाज करके चला गया था। उसकी ही हाय होगी जो शायद अब वो एक निराशा के साथ घर वापस लौटा है। क्या वाकई वो उसके साथ गलत कर रहा है? कुणाल का जहन बुरी तरह उलझ गया। अक्सर यही होता, दिल और दिमाग की गुफ्तगू में अक्सर वो दिल के हाथों हार जाया करता, पर फिर संभल भी जाया करता और जीत दिमाग की होती। एक इंसान के एहसास, उसकी भावनाओं को हर बार वो कुचल जाता। कुछ बहुत खूबसूरत लम्हों के बाद वो उस इंसान की झोली में बेरुखी डाल कर चला जाता, बिल्कुल दबे कुचले हुए फूलों की तरह। कुणाल को कुछ घुटन सी हुई और विचारों की आंधी ने एक बार फिर जोर पकड़ लिया, जबकि ताई जी की अगली बात ने उसे वर्तमान क्षणों में ला पटका। तुम्हारा काम हो गया जिस काम से गए थे? ताई ने थोड़ा फिक्रमंदी से पूछा। कुणाल ने ना में गर्दन हिला दी। चेहरे पर चिंता की लकीरें उभर आई। ताई जी के चेहरे पर भी परेशानी की झलकियाँ देखी जा सकती थी, पर ज़्यादा उलझना ठीक नहीं था। अभी अभी बेटा ख्वार होकर आया है। रेहान वो वो कहाँ रह गया? उसे कोई काम था तो वहीं से सीधा चला गया। अच्छा ठीक है, तुम बैठो दादी के पास, मैं चाय लेकर आती हूँ। ताई ने थोड़ा एहतराम जताते हुए कहा। उनका बेटा थक कर घर आया था, कुणाल को भी ज़रूरत थी। यही वो सह थी जहाँ वो सुकून पाता था। आगे बढ़कर दादी के पास चला गया, जहाँ अभी भी महासंग्राम जारी था। तुम चिंता क्यों करती हो? जो तुम्हें चाहिए वो तुम्हें सब कुछ मिलेगा। तुम्हारा भाई है ना बनवा कर देने के लिए। कुणाल ने छोटी बहन को पुचकारते हुए कहा। पर भाई मुझे वो दादी वाली चाहिए। कोई बात नहीं, दादी से मैं कह दूँगा, पर वो तो तुम पर वो तो उन्होंने भाभी को दे दी, फिर तो और भी अच्छा है। भाभी से लेकर मैं तुम्हें दे दूँगा, दादी से पूछने की ज़रूरत ही नहीं। क्या सच में भाई ऐसा हो सकता है? क्यों नहीं हो सकता? तुम्हें अपने भाई पर विश्वास नहीं? भाई पर तो है, लेकिन भाभी पर नहीं। गहनों के मामले में औरतें बड़ी पजेसिव होती हैं, आपको मालूम नहीं है भाई कि मुझे भला कैसे मालूम नहीं होगा, बचपन से ही तो देखते आ रहा हूँ अपनी छोटी बहनों को, जो गहनों को लेकर दादी से लड़ती आई हैं। कुणाल ने हंसकर कहा। क्या भाई आप भी मुझे तंग करने लगे? अच्छा, और तुम ये जो मेरी प्यारी सी दादी को तंग कर रही हो उसका क्या?
हाँ, सबको दादी की साइड लेनी होती है, मेरी साइड कोई नहीं, तुम्हारी ही साइड हूँ। गहने तुम्हें मिल जाएंगे, फिक्र मत करो, कुणाल ने प्यार से कहा और दादी के पास आकर बैठ गया। खुद को नॉर्मल बनाए रखना चाहता था, पर दादी की अनुभवी आंखें सब पहचान जाती थी। चेहरे पे परेशानी की लकीरें दिख रही थी, जिन्हें कुणाल ने छुपाने की बखूबी कोशिश की, या ऐसा कहें कि नाकाम कोशिश की, क्योंकि सफल नहीं हुआ। दादी ने जैस्मिन को चाय लिवाने के लिए भेज दिया, जबकि कल्पना और काजल उठकर अंदर चली आई थी। जैस्मिन कुणाल के लिए चाय ले आई थी। जैस्मिन अब भी कुणाल के पास ही खड़ी थी, क्या पता उसे कुछ और चाहिए हो। दादी ने एक बार कुणाल को देखा, एक बार जैस्मिन को। जैस्मिन की नज़रों में प्यार था, उम्मीद थी, जबकि कुणाल ने अपनी चाय ली और ऐसे रिएक्ट किया मानो उसे जैस्मिन के यहाँ होने से फ़र्क ही नहीं पड़ रहा। जैस्मिन गर्दन झुकाए वहाँ से चली गई। आज कुणाल परेशान था तो दादी ने भी कुछ कहना ठीक नहीं समझा, वरना वो किसी दिन ज़रूर बात करेंगी। अब वो अभी छोटी है, दोनों के बीच उम्र का भी फ़र्क है। उसके कुछ अलग सपने होंगे, अलग अलग ख्वाहिशें ख्वाब होंगी, दोनों के मिजाज में अंतर है, ख्याल भी एक दूसरे से भिन्न होंगे। पर यहाँ कुणाल को समझदारी दिखाते हुए जैस्मिन की इच्छाओं को ध्यान में रखना होगा। वो भी तो इस घर में बैठकर उससे बातें उससे बातों की उम्मीद करती होगी, दुख सुख साझा करना चाहती होगी, और भी मियाँ बीबी के बीच में जो बातें होती हैं वो सब पल जीना चाहती होगी। पर ये बात इन आदमियों को समझ नहीं आती, और वैसे भी ये तो सारे एक जैसे हैं, लगता है ख़ानदान का असर है, दादी ने मन में सोचा। वो कुणाल को चाय पीते हुए देख रही थी। कब तक जैस्मिन को ही समझाती रहेगी, एक पाए पर तो रिश्ता नहीं टिका रहता। इस बारे में थोड़ी तो बात इससे भी करनी पड़ेगी। कुणाल ने आसपास देखा, जब सब अपने काम में मशगूल थे। उसने दादी को आज के मामले के बारे में बताना शुरू किया। वो उन्हें हर एक पहलू से अवगत करा रहा था। दादी के चेहरे पे चिंता की लकीरें आई और गई, जैसे इन सबसे अब फर्क पड़ना बंद हो गया हो। कुछ भी तो इंसान के हाथ में नहीं होता। इंसान के कर्म और उनकी करनी उसे वहाँ खींच लाती है जहाँ शायद उसे लगता हो कि उसकी ज़रूरत नहीं। पर फिर भी ये तो नियति में लिखा है। अतीत में गलती किसकी थी किसकी नहीं, वो आज भी नहीं समझ पा रही, पर उन्होंने अपना बहुत कुछ खो दिया था। अब वो कुणाल की खुशियों पे कोई ग्रहण नहीं लगने देना चाहती थी। जिस तरह कुणाल ने पूरे घर की जिम्मेदारी संभाल रखी है, अब तो जैस्मिन की जिम्मेदारी भी उसके कंधे पर है।
बाकी ये, सॉरी, कहीं ये बाकी सब जिम्मेदारियों के चलते जैस्मिन को नज़रअंदाज न करता चले। आखिर जो कुछ भी अतीत में हुआ था, कुणाल का जैसा स्वभाव है, जिसमें जैस्मिन की तो कोई गलती नहीं, वो उसकी मासूमियत को नहीं कुचलने देना चाहती थी। जैस्मिन के फूल की तरह जितनी पवित्र और मुलायम थी ज़िंदगी भर, वो मासूमियत बनी रहे, वो नरम लहजा, पवित्रता, शुद्ध मन, एक प्यार करने वाला दिल जो सबको मान सम्मान देता है, सबकी कदर करता है। इतने बड़े परिवार में आकर खुद को सौभाग्यशाली समझती है, जिम्मेदारियों का रत्ती भर भी रोना नहीं, वरना आजकल के वक्त में लोग जिम्मेदारियों से भागते नज़र आते हैं और वो है जो उन्हें स्वीकार करना चाहती है। अभी ना सही, पर आने वाले वक्त के लिए वो खुद को तैयार कर रही थी। कुणाल के लिए इससे बढ़कर जोड़ा और क्या होगा कि वो भी कुणाल की तरह है, सबके दिल में प्यार करने वाली, सबको अपनाने वाली। जैस्मिन आजकल कुणाल के कामों को देखते देखते खुद को भूल सी गई थी। घर पर वो तैयार होकर रहती। घर का माहौल और कुणाल के स्वभाव को देखते हुए खुद को मेंटेन करना भी एक बड़ा काम था। गाँव के तौर तरीकों में रहना भी सहज नहीं होता। बहुत सारी बंदिशें होती हैं, बहुत सारी तैयारी करनी पड़ती है। जो जो चीज़ ज़रूरी थी गिन गिन कर सबको अपने शरीर पे सांस श्रृंगार की तरह सजाना, चाहे उसे पसंद हो या ना हो, बहुत ज़्यादा मेकअप में उसे भारीपन का एहसास होता था, लेकिन फिर भी उसे करना था। गांव की रिवायतों को देखते हुए, इस घर की परंपरा को देखते हुए और सबसे ज़रूरी कुणाल के लिए, क्योंकि कुणाल को पुराने रीति रिवाज पसंद थे। जो प्रथा सदियों से चली आ रही थी वो किसी न किसी सूरत में निभाई जानी थी। बस उन सबको छोड़ के जिनका कोई तुक ना हो। पर जैस्मिन इन बातों से अनजान थी कि कुणाल को तो वो सादा से लिबास में भी पसंद थी और जैस्मिन को लगता था कि वो उसे इतना तैयार होने के बाद भी पसंद नहीं करता। अपने कमरे में आई तो देखा उसका फ़ोन बज रहा था। चेक किया तो उसकी सहेली का था और भी कॉल थी जो उसने मिस कॉल कर दी। सबसे पहले उसने शॉल को उतार कर साइड में रखा और फिर सर से चुन्नी उतार कर एक तरफ किया। धीरे धीरे कर सब गहने जेवर उतारे और ख़ुद को हल्का महसूस करवाया। अभी उसने कपड़े बदले नहीं थे, ऐसे ही फ़ोन लेकर बैठ गई। सबसे पहले घर पर बात की। पूरा दिन तो उसे वक्त नहीं मिला था। वक्त होता तब भी वो बहू होने के नाते फ़ोन लेकर नहीं बैठ सकती थी। शायद किसी को अच्छा ना लगे या कोई टोक दे। घर पर बात करते ही उसने अपनी सहेली को फ़ोन किया। बहुत दिन हो गए थे, उससे भी बात नहीं हो पाई थी। फ़ोन की दूसरी तरफ एक चहकती हुई सी आवाज़ आई। शादी से पहले वो भी ऐसे ही चहका करती थी। अब ससुराल में तेज़ बोलना अलाउड नहीं था और फिर वो तो थी ही नई नई, मन में एक डर भी था और कुछ आशंकाएँ भी। कैसी हो तुम? मैं ठीक हूँ, तुम बताओ? मैं भी अच्छी हूँ। वैसे तुम बड़ा ससुराल के रंग में रंग गई हो, कितना आराम आराम से बात कर रही हो। हाँ, तेरी शादी होने दे, फिर तुम भी रंग रंग तुम भी रंग जाओगी, जैस्मिन ने उसका माखौल उड़ाते हुए कहा। ज़रूरी नहीं सबका ससुराल एक जैसा हो, हो सकता है मैं वहाँ भी ऐसी ही चहकती रहूँ, देखते हैं। अभी से क्या ही कहें। जैस्मिन की ज़िंदगी में कुणाल के आने का एक असर ये हुआ कि अब वो बेवजह बातों पे उलझती नहीं थी। ज़रूरत होती उतना ही बोलती, फिजूल की बातें कुणाल को पसंद नहीं थी और अब वो भी धीरे धीरे वैसी ही होने लगी। फिर उसे डर भी था कि कुणाल के आने का वक्त हो गया है, वो कब ऊपर आ जाए और उसे यूँ खिलखिलाते हुए देखकर गुस्सा हो गुस्सा ही ना कर दे। हाँ भाई, बिल्कुल देख लेना। वैसे यार तू तो बड़ी जल्दी पराई हो गई, शादी के बाद हम सबको भूल ही गई। इतने पसंद आ गए क्या जीजू, जो हमसे बात करना भी ज़रूरी नहीं समझती? ऐसी बात नहीं है, बस वक्त ही नहीं मिलता, या यूँ कह लो वक्त तो है पर यहाँ जॉइंट फैमिली है, फिर उन सबको नज़रअंदाज कर फ़ोन लेकर बैठना अच्छा नहीं लगता, सब बड़े हैं ना। जीजू की समझदारी का असर हो रहा है मोहतरमा पर, काफ़ी गंभीर बातें करने लगी हो। वैसे वो हैंडसम हंक है कहाँ जो अभी नीचे हैं, सॉरी वो अभी नीचे हैं, सबके साथ बैठे हैं, और तुम? मैं बस आ गई। उसे क्या बताती, सबके बीच में कुणाल के साथ बैठना उसे बड़ा अकवर्ड फील कराता था। वो कोई बात भी ठीक से नहीं कर पाती। इससे अच्छा ये लगता कि वो बहाना बनाकर कमरे में आ जाया करती, जल्दी कपड़े बदलने का बहाना भी होता, उसे थोड़ा खुद को रिलैक्स फील भी करना होता था। क्या हुआ, तुम इतनी बुझी बुझी सी क्यों हो? जैस्मिन की सोचों का दौर ख़त्म ही नहीं हो रहा था तो उसने प्रश्न किया। कुछ नहीं, बस यूं ही। जैस्मिन ने बात बदल दी। उसे कुणाल के स्वभाव से कैफियत थी। आखिर वो अपने दिल का हाल किसे कहे, ले दे कर ये एक सहेली थी। मन हुआ कि इसे सब कुछ बता दे, पर कुणाल के आने का डर भी था और आधी अधूरी बात बताकर उसे परेशान नहीं करना चाहती थी। अच्छा है, मैं तुम्हें कल दिन में फ़ोन करूं फ्री होकर। अभी कहाँ बिजी है, तू तो कह रही है जीजू सबके साथ बैठे हैं। वो जैस्मिन को कुणाल के नाम से चिढ़ा रही थी। दरअसल मुझे चेंज करना था और वो भी आने वाले होंगे। ओह भाई, कितना ख्याल है उनका और मेरा जरा सा भी नहीं। ऐसा नहीं है नौटंकी, बस तुझसे दिल खोल कर बात करनी थी, तो कहे तो कल कर लूँ। जी जी मैडम, अब तो आप हमारे रोकने से भी नहीं रुकेंगी, अब कल ही कर लेना। ठीक है, ध्यान रखना अपना, और तुम भी। चल रखती हूँ, बाय बाय। जैस्मिन ने भी फ़ोन कट किया ही था और फ़ोन का स्क्रीन देखी जा रही थी जब कुणाल ने कमरे का दरवाज़ा खोला। हल्की ठंडक में कमरे को बंद करके ही रखती, ऊपर का कमरा यूं ही ज़्यादा ठंडा हो जाता था।
फिर खेतों के बीच में घर चारों तरफ से हवा लगती रहती थी। अब तक वो बंद कमरे में बैठी नवाज महसूस कर रही थी, पर कुणाल के साथ ही एक ठंडी हवा का झोंका आया और उसके बदन को छू कर गुजर गया। शरीर में सिरहन सी दौड़ गई, बिना शॉल दुपट्टे के, बिना किसी जेवर के, आंखों में काजल और होठों पे हल्की सी लिपस्टिक जो अब काफ़ी हद तक मिट चुकी थी। बालों की चोटी बनाए बैठी थी जिसकी कुछ लटें चेहरे पे झूल रही थी। हवा से बाल हल्के हल्के उड़ रहे थे जो उसकी चोटी से निकल गए थे। कुणाल को वो एक सुंदर मूर्ति की तरह लगी, कोई कलाकृति जिस पर देख नए नक्श उभरे हुए थे। अगर कोई कारीगर उसे बनाता तो उसका दिल खोल कर तारीफ़ करता, पर ये तो ऊपर वाले की कारीगरी थी, इसमें कुछ कहने सुनने का मतलब ही नहीं रहता। अब तो आला दर्जे का कारीगर है, सॉरी वो तो आला दर्जे का कारीगर है, तारीफ़ करो या ना करो, वो जो चाहता है वो करता है और जैसे चाहता है वैसे ही करता है। ना तारीफ़ का भूखा है, ना ही अगर कोई बिसरा दे तो बुरा मानता है। जैस्मिन कुणाल को देख रही थी जो अभी भी दरवाज़ा खोले खड़ा था। वो शायद पलटना भूल गया और पलक झपकाना भी। कुणाल का ठंडा सा रवैया देख जैस्मिन को इस ठंडे मौसम में और ज़्यादा सर्दी लग रही थी। कुणाल का गर्म मिजाज और उसके प्रति ठंडा सा लहजा उसे बिल्कुल समझ नहीं आता था। फिर भी अब वो जैसा था वैसा ही रहने वाला था। दादी बातों ही बातों में जैस्मिन को इस बारे में कई बार आगाह कर चुकी थी। जैस्मिन को समझ नहीं आया अब वो क्या करे, उठकर शॉल ओढ़ ले या फिर कपड़े बदलने चली जाए। वो कुणाल को नज़रअंदाज नहीं कर सकती थी, जैसे अक्सर उसे कुणाल पर जाया करती थी। सॉरी जैसे अक्सर उसे कुणाल कर जाया करता था। अभी भी फ़ोन हाथ में था, उसने उसे और मजबूती से जकड़ लिया। वो जस की तस खड़ी थी। अब कुणाल के कदम उसकी ओर बढ़ रहे थे। जैस्मिन नज़रें उठा रही थी, पलकें झुका रही थी। अब वो जाए भी तो कैसे, शायद कुणाल को चेंज करना हो, उसे इंतज़ार ही करना होगा। और कुणाल उसे एक टक देख रहा था। उसने वैसे ही बिना पलटे दरवाज़ा बंद किया और अपने कदम जैस्मिन की ओर बढ़ा दिया। जैस्मिन को यूँ देखना उसे अनकंफर्टेबल फील करवा रहा था। एक तो वो डरती बहुत थी, फिर कुणाल का मूड भी बदलते मौसम की तरह थी। ठीक रहता रहता कब गर्म हो जाए पता ही नहीं चलता था। वो कितना ही बचना चाहे कुणाल को मौका मिल ही जाता था। कुणाल उसे निहारता उसके करीब आ गया। वो बालों की चोटी आगे की बिना दुपट्टे की थी। कुणाल के करीब खड़ा होने से उसे गर्माहट महसूस हो रही थी। अब तक ठंडी हवा के झोंकों ने उसकी ठिठुरन बढ़ा दी थी। अब कुणाल के शरीर का नवास उसे अच्छा लग रहा था। उसने अभी तक अपना फ़ोन नहीं छोड़ा। कुणाल ने हाथ आगे बढ़कर उसके हाथों के बीच से फ़ोन निकाल लिया। क्या अब वो चेक करेगा कि वो किससे बात कर रही थी?
पर कुणाल को कोई फ़र्क नहीं पड़ा। उसने फ़ोन लेकर सोफे पे डाल दिया और जैस्मिन बस उसे देखती ही रह गई। आप आप कपड़े बदल लें पहले, मैं बाद में चेंज कर लूँगी। जैस्मिन ने कुछ अटक कर, कुछ डरते हुए कुणाल को ये थोड़े से अल्फाज अदा करी। कुणाल कुछ देर यूँ ही ताकता रहा, अब तक क्यों नहीं बदली? वो फ़ोन आ गया था घर से, इसीलिए नहीं चेंज कर पाई। कोई बात नहीं, मैं हेल्प कर देता हूँ, कुणाल ने कहा और उसे एकदम अपने करीब कर लिया। जी, वो वो आप। कुणाल का एक हाथ उसकी कमर पर था और एक हाथ उसके सर के पीछे था। कुछ कहना चाहती हो? कुणाल की कुर्बत जैस्मिन को कुछ बोलने नहीं दे रही थी। मुझे न, जैस्मिन ने बस हौले से ना में सिर हिला दिया। कुणाल ने लाइट बंद की और जैस्मिन को अपने नज़दीक ले आया। जैस्मिन तो कुणाल के शहर में डूबती उतरती जा रही थी, जबकि कुणाल बेखुद सा हो गया था। ये जैस्मिन का जादू था कि वो उसे देखकर खुद से बेगाना हो जाता था। वो जो खुद पर शक्ति का लबादा उड़े रहता था, जैस्मिन के पास आने के बाद खुद ब खुद उतर जाता। कभी कभी उसे वो बहुत खोखला लगता। जैस्मिन थी जो कुणाल की शक्तियाँ झेलती थी, पर वो जैस्मिन ही थी जिसने कुणाल की मोहब्बत को इस हद तक महसूस किया था। गिले शिकवे जो कभी उसके मन में उठे वो होठों तक कभी आए ही नहीं। उसने खुद में ही समेट लिए थी, या यूँ कह दी कि कुणाल ने उसे मौका ही नहीं दिया। वो अगर उसे सख्त होकर कुछ कहता तो ये वो कुछ खास लम्हे थे जहाँ वो बेहद नरमी और अपनेपन से उसके साथ पेश आता और जैस्मिन की सारी शंकाएँ और सुबह खुद ब खुद मिट जाती। वो कुणाल की ज़िंदगी में अहम थी, खास मुकाम रखती थी। उसकी अहमियत बाकी लोगों से ज़रा भी कम नहीं थी। बस रिश्ता कुछ ऐसा था कि गांव के माहौल को देखते हुए सिमटा सिमटा सा रहता। जैस्मिन को उसके प्यार भरे अल्फाजों को सुनने की चाहत थी जो कुणाल ने अब तक नहीं कहे, पर उसे महसूस करवाता था। हाँ कभी जताया नहीं कि वो उसे कितना प्यार करता है, लेकिन जैस्मिन उन एहसासों को जीती तो पूरी तरह डूब कर, और ये कुणाल के प्यार की गहराई थी जिसमें वो न चाहते हुए भी उतर जाती कुणाल का साथ पाकर कि ये जो हाथ अब उसने थाम लिए हैं तो ज़िंदगी भर एक दूसरे को साथ चलना है, एक दूसरे की परछाई बनकर। और कुणाल उसे ऐसे सफ़र तक ले जाता जिसकी मंजिल ही एक दूसरे की मोहब्बत थी। जैस्मिन की तो कुणाल की हर चीज़ से इश्क हो गया था, यहाँ तक कि अब उसका ये स्वभाव भी उसे भाने लगा था। कितना अनप्रिडिक्टेबल इंसान था वो, पल में तोला, पल में मासा। शायद उसे खुद ही नहीं पता होगा कि उसका अलग कदम, सॉरी, कि उसका अगला कदम क्या होना होगा। और इसी तरह उसने जैस्मिन को अपना दीवाना बना लिया था, ना चाहते हुए भी उसके पास डोर की तरह खिंची चली जाती। और कल रात भी यही हुआ, जब वो उसके प्यार की हदों में सिमट गई थी। सुबह एक प्यारी सी मुस्कुराहट के साथ वो उठी। देखा कि उसके कपड़ों की जगह उसने कुणाल का कुर्ता पहन रखा है। जैस्मिन कुछ सोच में पड़ गई। उसे याद आया कि रात को उसे ठंड लग रही थी, जबकि कुणाल अभी इन सबसे बेखबर नींद में सोया था। जैस्मिन ने आसपास देखा और धीरे से बिस्तर से उठने लगी ताकि कुणाल की नींद ना डिस्टर्ब हो। फिर भी कुणाल की आँख खुल गई और कुणाल ने उससे कुछ ना समझी में देखा। वो रात को मुझे ठंड लग रही थी। जैस्मिन को लगा शायद अपने कुर्ते को देखकर इस तरह रिएक्ट कर रहा है। हम्म, कुणाल ने धीरे से कहा और सिर वापस तकिए पर टिका लिया। अच्छा लग रहा है कुर्ता तुम पर, और भी रखे हैं अलमारी में, पहन सकती हो, लेकिन सिर्फ इस कमरे में। कुणाल ने लेटे हुए आंखें बंद किए हुए ही कहा। जैस्मिन को कुणाल के कहे थोड़े से शब्द बड़े भले से लगे और सुबह खुद को उन कपड़ों में देख कर जो छोटी सी मुस्कुराहट उसके होठों पर उभरी थी, अब वो अब वो और गहरी हो गई। वो बड़ी खुशी के साथ उठी और नीचे जाने के लिए तैयार होने लगी। कुणाल उसकी एक्टिविटी नोट कर रहा था। एक एक गहना वो अपने जिस्म पर फूलों की तरह सजा रही थी। बड़े आहिस्ता और सॉफ्ट से अपने नाजुक नाजुक हाथों को गहनों की दिशा में मोड़ रही थी, हिला रही थी। उसकी नज़रें भी उन पर थी, मानो वो उसके लिए कितनी कीमती हों। कभी कभी उसे वो बहुत प्यारी लगती और मन करता कि उसे कह दे, पर खुद खुद को रोक लेता। अगले ही पल नज़रें हटा लिया। सॉरी अगले ही पल नज़रें हटा लिया करता था कि कहीं उसकी उसकी ही नज़र ना लग जाए। जैस्मिन ने शॉल उठाई और बाहर निकल गई। कुणाल आराम से वापस नींद की वादियों में उतर गया। कमरे में बेशक अकेला था, पर नींद में जैस्मिन उसके साथ थी। वैसे ही एक मुस्कुराहट उसके होठों पर उभर आई, जैसे जैस्मिन के होठों पे थी। वो थोड़ी देर पहले का लम्हा याद कर रहा था। दादी ने जैस्मिन को देखा, जिसका चेहरा आज खिला खिला सा लग रहा था। आंखों में चमक और चेहरे पे खुशी, उसका रंग रूप निखार कर आ रहा था। और दिनों के मुकाबले वो दमक रही थी, जबकि कल उसकी बुझी बुझी सी आंखें और मासूम चेहरे ने दादी को सोचने पे मजबूर कर दिया था। उसने ठान लिया था कि वो इस बारे में कुणाल से बात करेंगी। आज जैस्मिन पर अलग ही असर था, लगता है इस पर भी कुणाल की सोहबत का असर हो रहा है। दादी ने बस गर्दन अफसोस से हिला दी। धीरे धीरे मिजाज मिल जाएंगे, पर किससे सॉरी पर किसके और किसके साथ पर।
अभी वक्त ही बिताने वाला था। दादी सॉरी वक्त ही बताने वाला था। दादी जिस उम्मीद के साथ जैस्मिन को इस घर में लाई थी, वो उम्मीद हकीकत तो बनने वाली थी, पर शायद विपरीत होगी। जैस्मिन कुणाल के लिए चाय लेकर आई थी। आज वो वापस सोने के मूड में था, इसीलिए वो देर से आई। शायद अब तक उठ गए होंगे। जैस्मिन जब छत पर आई तो देखा कुणाल मुंडेर के सहारे खड़ा फ़ोन पे बात कर रहा था। हाँ ठीक है, मैं जल्दी आता हूँ। हाँ हाँ, बस निकल जाऊँगा थोड़ी देर में। जैस्मिन ने चाय रखी और कुणाल को देखने लगी, जो अभी अभी बस नींद से जगा था। उठते ही उसकी आदत बाहर आने की थी। एक बार वो छत पर खड़ा होकर चारों तरफ फैले अपने खेतों को जब तक देख नहीं लेता, उसे चैन नहीं मिलता और फिर खुले आसमान के नीचे खड़ा रहना उसे पसंद था, चाहे ठंड हो या गर्मी, वो आदी था इन सब चीज़ों का। जैस्मिन ने देखा कि कुणाल ने अपना कुर्ता पहन लिया है और बस वो इतनी ठंड में भी कुर्ते पजामे में ही था। जैस्मिन थी जो स्वेटर पहनकर ऊपर शॉल भी ओढ़े हुए थी। इस इंसान को ठंड नहीं लगती, कितना बेहिस है, ना सर्दी गर्मी का एहसास है, ना किसी के जज्बातों का। आप नहाई नहीं अभी तक? हाँ बस जा ही रहा था, रेहान का फ़ोन आ गया, मुझे जल्दी निकलना है, तुम मेरे कपड़े तैयार कर दो। जी मैं एक बार नीचे जाकर आता हूँ। कुणाल को कुछ काम याद आया। वो चाय पीकर पलटा ही था कि जैस्मिन ने उसका हाथ पकड़ लिया। वो वो आप नहा कर चले जाइएगा। हाँ बस दो मिनट में आया, ताऊ जी से कुछ बात करनी है, फिर उन्हें भी निकलना है, कहीं कहीं चले ना जाएं। कुणाल थोड़ा जल्दी में था। बलराज जी को किसी काम से बाहर जाना था और कुणाल उनके साथ कुछ डिस्कस करना चाहता था। जैस्मिन ने अभी हाथ नहीं छोड़ा। कुणाल ने कुछ सवालिया नज़रों से जैस्मिन को देखा और जैस्मिन ने उसकी गर्दन की ओर इशारा किया, जैसे उसे कुछ जताना चाहती हो। कुणाल चुपचाप कमरे में चला गया। अब वो नहा कर ही नीचे जा सकता था। एक बार खुद को मिरर मिरर में देखा, अपनी गर्दन को देखकर मुस्कुरा दिया, जहाँ सिंदूर की लाली फैली हुई थी। और बाहर जैस्मीन अभी उन पलों में कैद खड़ी थी, इंतज़ार कर रही थी कि कब कुणाल नहाने के लिए बाथरूम में घुसे और वो अंदर जाकर कमरा समेट सके, उसके कपड़े निकाल सके और कुणाल नहा कर आए उससे पहले बस किसी तरह नीचे चली जाए। वो उसकी नज़रों से भी बचना चाहती थी, इसीलिए उसके सामने शरमाई सी सुखचाई सी खड़ी थी। और उसकी इस हालत का मज़ा अभी थोड़ी देर पहले कुणाल लेकर गया था। कुणाल को भी जैस्मिन की वो उठती गिरती पलकों की झालर याद आ रही थी, जिसमें हया थी, अपनापन था, प्यार था और हक भी। दोस्तों आज का चैप्टर आप लोगों को कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो प्लीज़ जाने से पहले लाइक ज़रूर कर दें और अगर बाकी के चैप्टर्स को सुनना चाहते हैं, जैसे कि पहले चैप्टर्स से लेकर यहाँ तक सुनना चाहते हैं, तो प्लेलिस्ट कमेंट बॉक्स में है, आप लोग प्लीज़ चेक कर लीजिएगा।